जे क्या कर रहे हूं? जे बीच मार्क पर.. मार्क परी तो आ गई हूं मैं मुझे यही सब के सामने उत्तर चाहिए जो शोदा जी बताओ, अभी बताओ यह चोरी और मेरी जो इतनी हानी हुई है उसके बारे में क्या करोगी आप? बोलो! सुलक्षिना, देखो, हम पता लगा लेंगी जो भी आवश्यक होगा वो सब कुछ करेंगे हुई हाँ, किन्तु पहले तुम भीतर चलकर शांती से बैठो और हमें बताओ तो सही क्या हुआ है भाबी, जशोदा भाबी, बहुत ही अनूचित हुआ है मेरे साथ अब इससे क्या होगा? आज तो सारी सीमा पार कर दिये काना ने क्यों? तेरे घर में माकन खाने आया था वो? हाँ, आपको कैसे पता? चलना, भीतर चल, चल अपनी सारी गाता सुना देवाँ, आजा ये दिनों एक साथ आ गई अब इस माकन का क्या करें? अब बताओ, क्या समस्या है तुम दोनों की? आपके लल्ला ने मेरा माकन चुरायो है पूरा पारंगत है चोरी में और ये माकन तो ऐसे चुरातो है जैसे माकन चुराना कोई कला हो कला अच्छा, कैसे? माकन की पूरी पास-पास मट्किया चट करगो और मेरे घर दो-दो मट्किया हम इतने वर्सों से तो मैंने अपने लल्ला को भूखा रखो है न उसे तो मैं माकन देती ना हूँ ये जो इतना सारा माकन इकठा करके रखो है ये तो मेरे लिए है सुलक्षना, कस्तूरी कानहा को यदि माखन खाना होता तो अपने घर में खाता न तुम्हारी आ क्यों जाता भला अच्छा जे बताओ वो तुम दोनों के यहां आया कब था मंदिर की भोगार्ती के समय कानहा तो तेरे यहां था ना कस्तूरी तो सुलक्षना के यहां कौन था? और यदि वो तेरे यहां था सुलक्षना तो फिर तेरे यहां कौन था? जशुदा जी पहुत अच्छी तरह से समरन है मुझे जब मंदिर में भोगार्ती चल रही थी और उसी समरन है कानहा मुझे अच्छी से समरन है जैसे ही मंदिर की आरती आरम हुई थी न, काना ने मेरे घर में प्रवेश किया था लाली तु मुझे असत्य सिद्ध करने का प्रयास मती कर मेरे घर आया था काना क्या करें? काना रखिया माखन इसके साथ पकड़े कर तो सबस जाएंगे चाची, आप जूट क्यों बोल रही है? काना मेरे यहां आया था जूट तू बोल रही है, मैं अन्भी ना हूँ चाची, असत्य ना बोलो काना मेरे घर आया था काना मेरे घर आया था नहीं मेरे घर आया था अभी अब कहीं तो मेरे घर आया था आप जूट बह रही है, आप जूट बोल रही है, चार्णी! अस! कौना किसी के घर ना गया था? तो के वो यही है, अपने दाओ के साथ? देख लो! आओ! सोयन, देख लो! जब मंदर की घंटी बजी थी ना, तो हम दोनों इनके साथ ही थें, और जब आरती की घंटी बजी ना, तब हम द्वार बंद करके चली गई, क्यों जिजी? हाँ, और तब भी यह दोनों यहां सो रहे थे! सोते हुए काना कित्ता निर्दोश लग रहे है! हाँ, द्रिष्टी ना हट रही है! हम, पहले आरोप लगा रही थी, अब द्रिष्टी लगा रही हूँ! पर यह तो सच्छी में घर है, अब नीद भी तोड़ोगी क्या? हनेपो! हाँ, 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 हाँ... हाँ, हाँ... हाँ, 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 हाँ... भाल, भाल बच गए? पर मैं कैसे मान लू जशुदा जी, मैंने तो स्वयम अपनी आखों से देखा है और मैंने केवल आखों से ही नहीं, अपनी पांचों इंद्रियों से काना कानूबव किया है मेरा विश्वास करो आप दोनों हाँ, मेरा काना तो साक्षात नारायन है न? यत्र तत्र सरवत्र तभी तो, वो यहाँ भी था, तेरे यहाँ भी था और शलच्छना जी, आप के यहाँ भी था पर ना ना ऐसा करो, दो-चार और गोपियों को बुला लो तुम दोनो उनसे भी क्या लवा दो, कि एक ही समय में काना उनके या भी था माखन तुम दोनों के मूँपे लगो है और माखन चोर मेरे लल्ना को बुला रही हो दोनों नाना जशुदा जी, जे माखन तो काना नहीं खिलायों मुझे हाँ, मुझे भी काना ने स्वयम अपनी हाथों से खिलाया था, सच्छी क्या हो केशो, जे सब मैं न जहनती जो सुदा जी बाहर इतना कोला हल क्यों हो रहो है जैसे सुलक्षना चाची और कस्तुरी जगडा कर रही है ये क्या है? माखन एदाओ कर्या आया कहां से? ये वाला कस्तुरी के घर से और ये वाला सुलक्षना चाची के घर से तो मुझे न की घर हो भी है कोई इतने प्रेम से बोला है तो जानो तो चीए ना दाओ बस इतना जानती हूँ कि आपके करह ने मेरा सारा माखन सा माप कर दियो पर बाहर का खुलाल तो कुछ और ही कता कर रहा है आप फिल्म चक्के देख लो स्वाथ से बदा चल जाएगो कि इसमें कित्ता प्रेम है चुडा के ना लायो दाओ मुझ खिलायो विस्वास करो विस्वास करो जाशोदाजी स्वयम कानाने मेरा माखन खायो और बन्राम के लिए भी लेकेगो हाँ जही तो मुझसे भी कहा था उसने ये धाओ को खिलानो है ले जाओ अधिक सोचोगे तो सोचते ही रह जाओगे लोना दाओ अच्छा तो तुम दोनों कहना चाह रही हो कि माखन चुराने के बाद उसने बल्राम के लिए भी मांगो हाँ अपने हाथ से तुम दोनों को माखन भी खिलाओ और फिर तुमने उससे जाने भी दियो वही तो जशोदा जी वो पूछ तो इतने प्रेम से है मना ही नहीं करा जातो हाँ हाँ और जही बात मैया को समझाते समझाते पूरा दिन और पूरी रात गयो अब तुम मुझे भी विश्वास हो गुए जशोदा तेरा लल्ला ही आया था मेरे गर माखन चुराने आज तो सब भी आ गई यहाँ ना दाओ, सब भी ना यह अभी जानकी छोटी है अभी जे सोचके मैंने बात को जाने दियो तो उसका लाब उठाओ सावित्त्री ने फिर भी मैंने कचुना कही तो अब तुम सब का सहास इत्ता बढ़गाओ है कि तुम सब आपस में मिल गई क्या लगतो है तुम सब को कि तुम सब मिल कर मेरे फूल से निर्दोस बालक पर आरोप लगाओगी और मैं चुपचाप सुनती रहूंगी पर आरोप कौन लगा रहा है जशुदा कानहा ने सच्ची में माकन चोरी किये तो सिब्ध करो ना अब किसी ने कानहा के लिए एक सब्ध भी कही ना अपने आरोप को बापिस लो और अपनी भूल स्विकार करो अब किसी की एक भी ना सुनूंगी मैं हाँ नहीं को काना अत्थी हो गई है अब बंद करो ये माखन चोरी का खेल कोपिया अब साथ नहीं बैटेगी सब मिलकर कोईना कोईना अवस्य बनाएगी तुमारे विरूद देखो देखो क्या अंदसा की है मेरे घर का द्रिस से भी कचु भीनना है पूरे घर में माखन बिख्रा पड़ो है ऐसे ही चोरी होती रही तो हम परमानन जी के सथ व्यापार कैसे करेंगे और धन्वार कैसे पनेगे पर समस्य तो जे है कि हमारी बात मानने को यसोदा जी जी तैयार ही ना है अब उनके लिए साच कहां से लाए हम और कैसे हमें काना को रंग यहांतों पकड़ना पड़ेगो जित्ता आसान लग रहे हो है जित्ता आसान ना है उसे पकड़ना जैसे ही मेरे हादों ने उसके पाओं को छुआ था अचानक ही जाने कहां खो गई दिने उसके बाद क्या हो मुझे कच्छु पतो ही ना चला ऐसो है वो करहिया अरे बावली नन्ना सा बालक है वो कोई सिद्ध चमतकारी सादू महात्मा थोड़ी है सादू महात्मा को तो पता न मौसी पर चमतकारी अवस्य है क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था चंता मत करो मौसी दो गुनु से भी अधिक विएगो फूके की भूट मिटाने का पुन्य अप्राप किया है आपने मधू से भी अधिक मीटी बातों के चमतकार से बहका दिया था मुझे भी उस माधव ने मेरा अनुबव भी इन सबसे समान है मैं उसके छूते ही सारी सुदबुद भूल गई थी मैं जाने क्यों अपने ही हातों से साहराम आखन दे दिया था मैंने उस नंद की सोर से वैसे जे तो सच है कि उसकी मुडली की धुन के समोहल में मैं भी कीची चली गई थी उसके पास पर तुम सब जो कह रही हो उस पे तो मुझे भी विश्वास ना है तो जशोदा को कैसे होगो पर मौसी सत्य तो जे है कि मेरे साथ भी बिलकुल ऐसा ही हुओ था अपने हातों से माखन किलाकर मेरा मन भी मो लिया था उसमन मुखन ने वैसे माखन किलाकर मेरा मन भी हर लिया था उसने ऐसा मनोहर है वो तो इन सबके घर गो है वो बस मेरे यहां ही नायों सबके सब किसी एक स्पान पर इकटियों गयोंगी हाँ सही केरो है दाओ माखन भली चुरातो है पर चुराते हुए कितना प्यारा लगतो है ना ऐसे तो पकड़ लियो इन्होंने अस माखन चोर को एक युद्र शोडाउन सबका कि तुमारे विरूत देर सार सक्षय कैसे इकट्टे करे अभी तु धेर सारे प्रेम भरे नाम इकट्टे किये उन्होंने मेरे लिए कनेया लांद की सोर, माधम, मनोह और मनोहर यह सब कौन है यह मेरे नामे दाओ गोपियो ने दिये मुझे यह तो सौंपा भी नहीं है अभी तो बस एक के नाम से पुकार रहे होंगी वो सब तुमें माखन चोर कि तो नाम का भी रहाँ यहства बस्वाँ प्याँ रहाँ तो साँ देखो तो चिची, कैसे निश्चलो और निर्दोस लग रहें दोलों, ऐसे जैसे स्वयम नारायन का स्वरूप हो अरे, यशोदा, ये क्या हो गया तुम्हें अचानक? जिची, इतने निर्दोस से फूल जैसे बालकों पर, कैसे लांचल लगा रही है सब की सब? इनका रिदेना कापता, नारायन का भी बहना है इने अच्छा बस, शांत हो जा, तुम्हें तो पता है न उनका सामना कैसे करना है, बस अब रो मत मैं ना रो रही जिची, मैं क्यों रोने लगी भला? रोएं वो, जो मेरे लल्ला पर जूटा आरोप लगा रही हैं ताना, बल्राम, उर्चाओ दोनो, उर्चाओ चलो, दूद पीके सक्ती साली हो जाओ दोनो, लो पल में अगनी की तपिश, पल में जल की शीतलता, ऐसे अनोखिस वभाव की है ये ये शोदा गोपिया इससे टकरा कर भूल कर रही है हमें कोई योज ना बनानी पड़ेगी, कहां खोई हो तुम सब उसके भूलेपन में, उसकी मनमुहक मुस्कान में, उसकी सम्मुहक गेहरी आँखों में उसकी मेती बातों में कहां कोगो? कोई तो गोपिया है महिया, लगतो है आप मोगे उन्हें जगाना पड़ेगो तुम सब तो उसके बारे में सोच सोच की जाने कहां खो जाती हो और चली हो उस माखंचोर को पकड़ने पर कोई न कोई उपाय तो निकालना पड़ेगो, कोई ऐसा उपाय जिससे हम उसकी मीटी बातों के जाल में न फसे और उसकी मुष्कान से मोहित न हो जाए सबसे अधिक संकट तो उसकी आखों से है बर्जे संबो कैसे हो गो? उसे देखते ही हम नारायन-नारायन का जाप आरम कर देगी मन-नारायन में रमेंगो तो उसकी माया हमें ठग ना पाएगी पर अब प्रस्थन ही यह है कि हम उससे रंगे हातों पकड़ने कैसे हम सब के यहां तो वो माखन चोरी कर चुको है अब किसके यहां जाएगो वो माखन चोरी करने मेरे यहाँ दूद पो पूरा समापना किया तुने लला काउ माता रूस्थ हो जाएंगी जे तू कहा दे के मुस्कुरारो है लला कभी भूमी पर देख रहो है कभी द्वार पर देख रहो है गोप्या इसके विरुद योधना बना रहे है ना चोटी माँ उससे के बारे में सोच रहा होगो यह क्या क्या मैन है तो तुम दोनोंने हमारी बाते सुनने उन गोपियों की चिंता मति करो तुम दोनों, उनों तो मैं समाल लूंगी ना मया, हम बड़े भी तो हो रहे हैं, हमारी समसा हम सेम समालेंगे है ना दाओ? हाँ छोटी मा, हम दोनों इतने बड़े तो भी गाये, क्या बनी समसा सेम सुल स्वा सके हाँ आप दोनों हस क्यों रहे हो? तो हसने के बात नहीं है, हम सच्ची में पड़े हो गया है हाँ, बड़े तो तुम होई गयो जे पकी-पकी मूछे जो निकल आई हैं तुम दो लोगी, फीम जैसी स्वेट तुम गोनों चाहे कित्ते भी बड़े क्यों न हो जाओ, हमारे लिए हमारे लल्ला ही रहोगे समझाई? तुम तुझा सुदा जी की पकी सकी हो, फिर तुम हमारी साहता क्यों करोगी? क्योंकि मुझे पतो है कि कानहा निर्दोश ना है, मैंने स्वयम देखो हैं उसे, कस्तूरी के घड़ से माखन लेके चाते हैं सुन लियो भावी, और आब मुझे जूटा बोल रही थी जे आपस में जगड़ने का समय ना है लाली, उसके विरुद्ध इकटा होने का है पर अगली चोरी प्रभावती के यां होगी, जे पक्ता किसे करें? एक उपाय है, उससे काना प्रभावती चाची हिंगर पक्ता आ जावेगो सची मेरे कहने का अर्थ है कि वो आएगो ये, तुझे कैसे पतो हाँ? ऐसे पता ये मत ही पूछो, पर आपको उससे लुबानो होगो किसी तरह उससे पता चलनो चाहिए, कि आप कौन से समय घर पे ना रहोगी और जे भी, कि वहाँ बहुत सारा माखन रखो है बस, फिर अपने आप जाल में फच जावेगो? एई नराय, कसूरी का उपाए सफल कर देना मैं भी वही अनुभब करना चाहती हूँ जो इन सबने अनुभब क्यों है बस तो फिर, तू से अपने घर बुलाने की तयारी कर प्रभावती और हम सब लोग वहाँ चुपकर बैट जाएंगे फिर जैसी ही वह वहाँ आएगो हम सब उसे चार और से घेर लेंगे और रंगे हाथों पकड़कर जशुदा जी के घर लेकर जाएंगे उसे आपके लल्ला ने मेरा माखन चुरायो है पूरा पारंगत है चोरी में और जे माखन तो ऐसे चुरातो है जिसे माखन चुराना कोई कला हो कला अब तो मुझे भी विश्वास हो गुए जशुदा तेरा लल्ला ही आया था मेरे गर माखन चुराने संसार के कपट से अनभिग्य है मेरा लल्ला भोला भाला है ऐसे निर्दोस पर आरोब लगाते इन्हें दनिक में लज्जा ना आती बाईया मैं साइता करू अच्छा पहले जे रखके आजाओ दा जा द्यान से अच्छा दाओ कहा जी आरे वाप देखो मुझा माखन निकालनों भी आतो है आओ आपको भी स्खातू जीजी चाची खाना जीखा करो है खाना ठक जाओंगी मैं खाना असकर ठक जोएगो बहुत प्रेम है से तुझसे मुझसे प्रेम होतो तो अब तक मेरे घर भी माखन खाने आगो होतो तो है मुझे बात प्रिया है तो भी ना लाती आप शम्बा कर देका ना क्रोध बति कर का ना तु मेरे यहां आजायो मैं बना के रखूंगी गुड़वाला मिठा सा दही अब चाची क्या जाके खाने को तयार है जैसा कस्तूरी ने समझाया था वैसे ही करके देखती हूँ क्या पता जे आही जाए सक्ची प्रभावती एक तू ही है जो मेरे लल्ला से सक्चास्ने करती है ना जाने इन सारी गोपियों को क्या हो गवा कहती है मेरा लल्ला इनके यहां जाके मांखन चुडातो है हे ना रायल इत्ते से काना पे इत्ता बड़ा अरोप क्या आप भी ने कर लियो चाची वाँ पर ऐसे कैसे बोल सकती है जेसब वो ही तो काना को पतो है कि मेरा घर सबसे निकट है काना को तो जे भी पतो है कि अगर मैं सबेरे हाट के लिए निकलती हूँ तो तुपहर तक घर न लट पाती हूँ ये तो कस्तुई की तरह वेहवार कर रही है काना को तो जे भी पता है जिजी कि मेरे घर पर उपटंगी माखन की मठी को उतारने के लिए पट्टा भी खंबे की पीछे ही है कित्ती बार तो मेरे घर आयो है जे क्यों काना इसे तो अच्छी तरह पता हुए कि मेरे घर से किसी को भागनो हो तो ढेरो सारे द्वार जरों के है कहीं से भी भाग सकतो है चोर पर तो जे सब क्यों बता रही है वही तो जिजी यदि इसे चोड़ी करनी होती तो सबसे पहले मेरे घर आतो अब जे ही बात इन सब गोफ्यों को कौन समझाए आप चिंता मति करो जिजी कर सुभे जब मैं हाट जाओंगी तो वहाँ सब को पकड़ कर बहुत अच्छे से समझा दूँगी मुझे कच्छो ना चाहिए ठीक है जिजी चलती हूँ सब इरे माखन निकाल कर सिधा हाट को ही जाओंगी घर पे कोई न होगो ना रायन ना रायन जिजी ठीक है खाय ना आज कच्छों बिच्छेतर बात देना खर रही जी सारी गोफियों को ना जाने क्या होका है सब मिलके मुझे बावनी बना देंगी मटका का रखो काना सुना हाँ दाओ सुबे चाची हाँ जारी है माखन कालने के बाद अब श्याही तुम्हे लूपाने के लिए कस्तूरी ने समझा बुचा कि बेजा है उन्हें तब तो प्रभावती चाची का घर का माखन चखना ही पड़ेगो कल इसर तुम आउसर समाज रहेगो ओजाल है काना सब पूरी तयारी से तुम्हारी प्रतिक्षा कर रहे होंगे तो हम भी पूरी तयारी के साथ ही जाएंगे दाव गुडवालो दही दिखाओ तो एक चमच जरह चक्के वदाव सही है कि ना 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 जे तुम सब के लिए ना है तो किस के लिए है जे तो मैंने कानहा मेरे कहने का अर्थ है कि कानहा को फसाने के लिए बनाओ है बहुत प्रिय है ना उसे तो हो सकतो है कि हमारे लोब के जाल में वो फस्ज है यदि जई दही ही ना खापायों तो उसके आने का लाब ही क्या इसलिए तो भूत प्रेम से बनायो है मैंने उसके लिए अभी भी समय है मेरी बात मानलो काना सबसे पहले भार वाले कचके सारे ज़रों के बंद कर दो ठेरो प्रभावती सारे दीपमत जलाओ कम प्रकाश में छिपना और उसकी प्रतिक्षा करना सरल होगो वहां सब भी हमारी प्रतिक्षा कर रहे होंगे इसलिए हमें भी ऐसी योजना बनानी पड़ेगी कि कोई हमें पकड़ ना पाए काना को पकड़नो है तो सबको सतरक रहना पड़ेगो एकी जरोके से सबका बार निकलना असंभव है सब अलग अलग कच्छों में जाकर वहां की जरोके से भागेंगे वो किसी भी द्वार किसी भी जरोके से भाग सकतो है इसलिए जहां से भी आने जाने की संभवना है हर उस्तान पर हम में से कोई ना कोई पहरा देगो मदू तुम बड़े कक्स के जरोके से बार निकलना उजित है जानकी, कस्तूरी, तुम दोनों ये रसी लेके बड़े कक्स के द्वार पर दृस्ती रखना उजिवल, तुम पूजा वाले कक्स के बड़े जरोके से बार निकलना सुमती, मौसी, आप दोनों पूजा कक्स के बाहर पहरा देना ताओ आप रसोई गर के चलोगे से बार निकल जाना और रसोई घर का दाईत्व में तुम्हें देती हूँ सावित्री काना मैं तु सबसे सरल माक से पार जाएगो मसंता मुख्य द्वार से और मुख्य द्वार संभालूंगी मैं हर बार काना वही से जातो है ना क्यों दर से नाना में केसे चंता मति कर वसंता मैं तेरे साथी राऊंग got इस बार उसके बचने की हर संभावना समाभ तु लक्ष्णा अब मैं क्या करू और शीदा मा ये काल से भागने काज था या अबने घर में भागने के वही कई छुप जाए गुई है। तुम माखन की मट्कियों के पास छुप कर बैठ जाना। ताकि जब काना माखन चोरी करने आए, तो तुम उसे रंगे हाथों पकड़ सको। वाँ, क्या योचना बनाई है। वाँ, क्या योचना बनाई है। पर कोई तो समस्याता ना होगी ना काना। ना, हम सभी सत्तर रहेंगे। हम सभी को सत्तर क्रेन होगो। प्रभावती, तुम्हारे पास घंटिया होगी ना। हाँ, जाओ, लेकर आओ। अभी लाए। ते रही घंटिया। इसे माखन की मट्की से बान दो। ताकि जब वो मट्की को हाथ लगाए, तुझे बच जाए। और हमें उसकी सूचना मिल जाए। तुम्हारे लाए। साथ पामया भी तो होगी। मैं पकड़ा गया तो, किसी को ना पकड़ पाएंगी वो। मैं हूँ ना। वैसे हर बार पकड़ में आकर भी, तु बच कैसी जातो है। हाँ, ऐसा कैसे कर ले उते हैं तु। कि सारी गोपियां तुझे देखती रह जाती है। और तु आनंद से बाहर आ जातो है। अब क्या उत्तर दू इन्ने। कोई तो रहस्य काना, सची सची बता। वैस्य तो है, यह मोर वो खुट। इसी का चमक कार है, कि सब इस प्यारे से मोर पंक को दीखती रह जाती है। और मैं बचके निकल आतू हूँ। फिर मैं भी मोर पंक पेंके दाउंगो आर। क्या सुजाओ, क्यों है वसंता। आज हम सब मोर पंक पेंके ही जाएंगे। अपने अपने स्तान पे जाओ और छुप जाओ। अपने स्काइब। अपने स्काइब। कब आइगो काना कि λगर होना में बिल्कुल क? काना? जहाब है pan Maak with बिल्कुल तुम्मारे देसा लग रहा हो ना और आप साफ़ते कि क्रिष्णा, क्रिष्णा, हैने क्रिष्णा, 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 क्रिष्णा पुर मनुहर, क्रिष्णा, گोपा ना ना ध्वनी कोई हो ना बता कुछ लगे आए चुके से ग्वालों की टोली चाहे कितना बचाओ छिपाओ कही सारा मखन ये कर जाए खाली मुख से तो लगता है सरल ये बड़ा ये बड़ा है ये नखट बड़ा चिक्चोर तुने से कही तीका ना लगतो है श्रुप पतिक सा करके अपने अपने गर सली गई पर इत्ता अंधुकार क्यों है कुप पतो ना मैय वेच्चोत अतना अंधुकार ना रखती काना अभी पर समय है लाच चलो पुछना आंगो दाओ पसाप दूद्धाई माखन टोलो वो रो हो पहले खापे लेते थोड़ी और जया जाएगी फिर माखन का भोग लगाएंगी काना तुभी ने जो लेना है खोई ढून रोजवल स्मरण है न क्या निश्चित क्या थामने बागना पड़े सब ऐसे ही बागना लो इसको खाके देखो इसमें दोय और गुड़ तो हाई ही साथ में धेर सारा पेम बी छुपो है स्वयम हातों से अपने ये बाटे पूरी टोली को माखन खिलाए बड़ा नंखटे नंद किशो बूला बाला काना है माखन का चोड आथ तो आनन्द यागो काना माखन के साथ साथ मिठाए भी मिलगो पर तुझे कैसे पते चला कि मैं गुड़वदे बना के रखेंगी लंबी कता है बाद में जानना पहले ये सब समप करो ताकि हम शिग्र लॉट पाए पर माखन काए भी ना कैसे चाह सकते हैं बलरा मेरे घर पर उपर टंगी माखन की मट्की को उतारने के लिए पट्टा भी खंबे की पिछे ही है आज भरवद बनाने की आवशकता नहीं है काना गंटियां कात आना ये जाला है चलो यहां से चंत्या मत्य करो दाओ ये नहीं बज़ेगी सुनो गंटियां बज़ना मत मुझे चालदी समट की उतारने देना जो आग्या प्रभू काना संभाल गेर आओ धावा बोले इसमें मा कने भी इतने अंदखार में कुछ पतोई ना सलेगो एक जोरो का खोल देता हूँ मैं भी ये ये वो भी टंडा लेके वैसे तो मैं किसी से बैबीत ना होतो पर जिस्ट धी ऐसी है चल काना सीगर भाग चले अब तो भीतर आई गया मटी नीचे उतार ही लिया तो माखन खाके ही जाती है ना वैसे ये सब सोरी है ना फैपे धोई बेना माखन का आनन लो बोर्पंक है ना पुछना होगो तुम्हें ते सुष्णा पुर्पंक है मना किया था ना फिर क्यों अजी शमा कीजिये का प्रभू आपको भोग लगता है तो हम हमेशा बचती हैं स्वाभाओ से विवश हैं इसलिए बच गई अब क्या करे काना अखू ये रखाना काना काना जानी काना नहीं जे काना अरे भूदेख जाचे काना मैं तो या हूँ काना तो हम तो हमें यह फिर से अपनी मन मोख आखो का प्रयोग कर रहो है काना बुरा फजगो काना के मोरपंक ने हमारा साथ तो दियो पर उसका साथ चो लिवाज आज तो तू पकड में आगे हो काना आप पेरो खुट का दई बनाया था ना चाची बहुत ही स्वादेश था वो सच्ची अंभाल के परभावती इसके जासे में मत फसना हाँ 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 अचाची आप ऊजे छोगीने तो पकड़ेओंगी कैसे प्रभावती, नारान का नाम जपो, और पकड़ लो इसे अब तुम इसे लेकर सिधा जशुदा जी के पास जाओ, हम तुम्हारे पीचे से आएंगे, अगर साथ आए तो जशुदा जी सोचेगी कि हम इसके विरुद्ध कोई साधी अंत्र रच रहे थे, खड़ी क्या है प्रभावती, सिग्र लेके जाना, सारा का सारा माखन चट सोचो, अब व्यापारी जी को क्या मो दिखाओगी, इसे रोप नहीं पड़ेगो प्रभावती जशुदा जीजी, कहाओ, बहार आओ, जीजी क्या होगो प्रभावती, ऐसे आकास सर पर क्यों उठा रही है क्योंकि आपके लल्ला को रंगे हाथों पकड़ो है मैंने आपको साक्ष चाहिए था ना, जे रहो साक्ष अब बताईए कौन है दोशी, हम सब गोपियां या, आपका कानहा अच्छा, तो तुने मेरे कानहा को रंगे हाथ पकड़ो है, हाँ पक्की बात? अब भी कोई संदेह है आपको, सबके सामने पकड़ो है, माखन चुराते हुए अच्छा, तो कहाँ पकड़ो है तुने इसे? मेरे घर पर ओ, तो तुने कही सब के सामने पकड़ो है, तो और कौन-कौन था वहाँ? तुलक्षना थी मेरा नाम लेने के क्या होगा सकता थी इसे? संकरी मौसी थी, सुमती, सावित्री, कस्तूरी अच्छे सबको नाम क्यों ले रही है? और जान के भी थी अब ये सोदा भाबी कभी अपने घर में प्रवेशी ना करने देंगी अमे अब सब बाहर से क्या तांखा जाकी कर रही हो? लीतर आली जाओ तुम सबको तनिक भी लज्जा ना आती ना? हाँ? सारी स्त्रिया एक साथ मिलके मेरे नन्हे से काना के विरुद सड्यंत्र रच रही हो सबकी सब तुम सबके पतियों को अच्छा लगेगा ना जी सब जानके पर भापी हम सब रभावती चाचे के यहां छुपकर बैठी थी वहां हमने अपनी आखों से देखा है काना को चोरी करते हुए जशोदा जी हमें यह सब आपी के कारण करना पढ़ रहे हैं मेरे कारण साक्ष लाने भी तो तूने ही कही थी ना अब जे रहो आपका साक्ष आपका काना प्रभावती तेरी मती मारी गई है क्या तू भी आगए इन सब के जहांसे में ना ना जिजी मैं इन सब के जैसी ना हूँ जो केवल आरोप लगाऊं काना को सायम पकड़ो है मैंने चोरी करते हुए तभी तो लाई हूँ तो पहले देख भी ले तूने किस का हाथ पकड़ो है मेरे काना का या अपने स्रीदा मा का जे कैसे संभव है यह तो लगतो है अधिक माखन बेचने के चक्कर में बहुत अधिक स्रम कर रही है तू तभी तो अपने लल्ला में भी तुझे मेरा काना दिख रहो है यहां कैसे आगो तू अवश्य काना ने अदला बतली की होगी मेमे मेमे क्या तूने भी माखन खायो है ना काना से मीलो है तू भी ना अरे बसकर प्रभावती अपनी भूल चुपाने के लिए उस निर्दोस बालक को क्यों नाट रही है पर जशोदा जी मैंने अपनी आखों से देखा है प्रभावती को आपके काना को पकड़ते हुए हाँ भावी मैंने भी देखा था देखा तू मैंने भी था पर अबने सब ले देखा था फिर शेंधामा कैसे यहां आगयो प्रभावती नहीं मार्ग में कच्छुन कॉछ गरबढ कर दी होगी मैंने कोई गरबढ ना की है आत पकड़कर सिधा यही लाई हुई से अब अपनी भूल मान लो सब तुम सब मेरे कानहा को माखन चोड सिध करने की हट में इतनी अंधी हो गई हो ना कि तुमें स्रीदामा में में कानहा दिख रहो है और तू प्रभावती तुने तो उस निर्दोष को माखन भी न खाने दियो और उसे कानह समझ के यहां ले आई देख मूपे माखन लगो है जिजी कानहा ने अवस्थ सही कोई छल कियो है हाँ बाभी क्या और कैसे जे मती पूछो इसका उत्तर ना है हमारे पास पर कच्छू न कच्छू कियो है उसने तो हर बार कैसे बन चातो है हाँ वही तो अपनी आखों से न देखो होतो तो मुझे भी विश्वास नहीं होतो पर जशोदा इस बार चोरी तो काना नहीं किये मेरी बाद मानती हो न तुम हाँ हाँ जे सही है मौसी आप सब स्रिदामा को काना बुलाओ मैं मान जाओ आप सब मेरे काना को माखन चोर बुलाओ मैं मान जाओ अरे आप सब के मन में जो कच्छू आए आप बोलो और मैं बावने मान जाओ मती मानो पर जब यह अपने ही घर में चोरी करेगो ना तो मानना पड़ेगो जशोदा जी मानना ही पड़ेगो जी जी मानना ही पड़ेगो हाँ जी जी बालक को ऐसे बचाओगी तो उसका साहस बढ़ते ही जाओगो जब अपनी यांकों से अपने लल्ला को चोदी करते हुए देखोगे ना जी जी तब हम सब आपसे प्रसन करेंगे फिर देखते हैं क्या उत्तर है आपके पास चलो हाँ, चलो स्वाहम को सिधना कर पाएं तो अनरगल बड़ड़ा आ रही हैं सब की सब मेरा लल्ला अपने घर पे माखन क्यों सुदाएगो मला तुमने या जीजी के सामने उपहास का पातर बना दियो मुझे जे तुने ठीक ना किया तेली ना बोल सतो था कि मैने काले अको ना तुझे पकड़ो है तो पर मैं तो यहा हूँ ना मैया पर मैं तो अभी शिदामों को भीतर लाई थी जे खहोरो है पर मैं तो यही ता मैया घर पे मैंने काला को चोरी खड़ते पकड़ो उसे जिज्जी के पास ले गई वहाँ पलट के देखू तो वो कानहा ना शिदामा था फिर मैं शिदामा को यहाँ पर ले कर आई तो वो कानहा निकला ते का होरो है तक तो है अधिक मागन बेचिने के लिए बहुत अधिक सम करियो आप शिदामा मैं बी मैं दिख रहो चाची ना तो यहाँ माखन जुराने आयो था पर अब मेरे साथ चल कर रहो है ओहू चाची आप भूल रही हो मैं तो यहाँ गुल वाला दई खाने आया था आपी ने बुलाया था ना हाँ बुलाया तो मैं नहीं था बहुत फादेश था फिर से बनावत भताना मैं फिर आवो खाने अरे आगई आप लेकिन अपने साथ कुछ नहीं लाए आपका वजन तो स्मरन है ना आप हो मैंने सुना था ओकल वासियों के लिए उनके वचन से बड़ा कुछ भी नहीं है और आपने दो मेरे सामने श्री नारायन की शपत ली है हाँ हाँ हमें स्मरन है व्यापरेजीद आपको चिंता करने की कोई आवसकता ना है जे तनिक कुछ कारम से विलम हो गयो पर हम एक दो दिन में आपको सारा माखन दे देंगे अगर सामगरी सर्वश्रेष्ठ है तो एक दो दिन तो परतिक्षा करी सकता हूँ मैं किन्तु आपको वो सामगरी लेकर मतुरा आना होगा आज मैं जा रहा हूँ ना हाँ हाँ आप चिंता मती करो हम सारी सामगरी वहां आराम से पहुचा देंगे पस तो भिर मैं आपको मतुरा के द्वार पर ही मिलूँगा नाराय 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 यहां अगरिन धनराशी मिली थी मतुरा में मिलेगा दोखा सब जटक लूँगा पावली हो गया सब किसा नबातों का और ना चोर कुछभी पकपक करके चली गई इनके घर में गुसके माखन चोरी कैसे कर सकता है मेरा काना कशू सोचो की न काना दो दिन से चौरे विद्यापरसान टोली किसके अगर माखन चोरी करने जानो है बता न काना अभी साथ बैठना है उचित होगा, हुमारी टोली के लिए पर हमारी टोली, खेलने तो जा सकती है ना गोप्यों की कारण दो देन समया व्याकुल है अब मुझो ही कच्छो करना पड़ेगो खेलने, चलना उन सब चलो, मैं बाग में आऊँगू बाद में क्यों? मेरा विश्वास परोदाऊं आप सब जाओ, मुझे एक छोटा सा कारी है पीछे पीछे आतों मैं हूँ करके अपने सखाओं के साथ क्यों न गओ खेलने? योज राज सफल हो गई अकेले अकेले ही खेल रहो है लल्ला सखाओं के साथ क्यों न गओ? मैंने सोची लिए मैया अब से बाद खेलने न आ जाऊंगो ऐसा क्यों लल्ला? बोल न अच्छे हुआ है क्या? किसी ने जगड़ा कियो क्या तेरे साथ? जगड़े की बात ना है मैया जब से मैं बाद जाने लगू न कोप्या मेर सिखाल देकर आ जाती है पर आप उनकी बात सोच के कोकोल रहती हो खस्ती मुस्क्राती भी ना हूँ इसलिए मैं अपसे बाद जाऊंगो ही न आप क्याको के साथ नहीं रहोंगो तनिक अधिक ना सोचने लगा तू? आप ये तो किता अधिक सोच्ती हूँ या अच्छा अपसे ना सोचोंगी बस? और पहलीक तो प्रसन्न भी रहोंगी हाँ, प्रसन्न भी रहोंगी और तू भी रहेगो न? और सखाओं के साथ बाहर खेलने भी जायेगो न? भैबीत होने के कोई आवसकता ना है गोकुल की रानी हो मैं और तू मेरा प्यारा सा राजकुमार मैया, फिर से गोक्या सिकायत लेकर आई तो? तो क्या? ऐसा भैबीत करूँगी? कि उल्टे पाउं भाग जाएंगी? और सदैर स्मरन रखेंगी? आने तो? मैया, उनको भैबीत कैसे करूँगी? ऐसे? मैया, अवस्य जानकी होगी, है ना? सावधान जहां है, वहीं ठहर जा मेरे घर में पाउं भी मती रखियो, चुप चाप चली जाया जह क्या हो रोई? जह क्या हो रोई? जह क्या हो रोई? ऐसे जह मूँच्छ जच रही थी तुम पर यही तु चाता था मैं? अच्छ, मुझे अभी सीगर जानो है, वापस आकर इस मूच्छो वाले योद्धास मिलतो आप इत्ते उत्सा में कहां चल दिये? बोट विसे सतीती को अमंत्रित करने जारो कड़ो ब्रामण वर्सों के तीर थीयात्रा के पस्चाथ वह हमारे गोकुल्म पधा रहे हैं ये कन्नों बराबन कोन है, मैया? बहुत उच्छ खोटी के वैसनव है, लल्ला नारायन के बहुत बड़े भाद पतो है, तीर थीयात्रा पर जाने से पहले उन्होंने मुझे सीगरी मैया बनने का असरवाद दिया था और फिर चिननन्न सा काना गोद में खिलो मेरे ये सुधा, उन्ही तो पता भी ना होगो के हवाया लल्ला हुआ है सारी मट्किया अच्छे से रखना ठीक है सुनो पती देव, ख्यान से लेके जाना ठीक है सही से गिंती कर लिए ना ठीक है क्या ठीक है ठीक है कित्ते हेट जे बताओ चार मट्की माखन, छे मट्की दूध और पांच मट्की दही ठीकी मट्की कौन बताएगो हाँ घीकी भी तीन मट्की है वहाँ जाके भूल मती जाना सही से गिंती कराना और हाँ, आते बग दो गुना अग्रिम धन रासी लेके आनी है समझ में आई? ठीक है स्मरन रखना यदि आते बग धन ना लेके आए तो घर में प्रवेश न करने दूंगी ठीक है भाईया ये नंद गाउं ही है ना? है तो भाईया पर आज कल नंद गाउं से अधिक नंद के नंदन का गाउं कहलाती है गोकुरू हाँ सुना तो मैने भी बहुत है उसके बारे में वो मनमोहक बहुत है और दिव्य तो इतना है कि महाराक्षसी पूतना भी उसे कोई हानी नहीं पहुचा पाई हमारे काना को भी उनका असरवाद मिल जाता तो कितना अच्छा होता जी इसलिए तामंत्रित करने जारू तो मैं पतो है ना स्वच्छता और सुद्धता के इतने पक्के हैं कि पूजा पाठ आरम करने से पहले स्वए मंदिर को धोते अरे ब्राह्मन देवता जी सब फिर से करने के क्या वाशकता है इतना तो सामान्य है किसी के लिए सामान्य होगा लेकिन मेरे लिए प्रभू श्री नारायन की एच्छा से पूर्ण स्वच्छता चाहिए जब पूर्ण शुधता होगी तभी तो पूजा में मन लगेगा आप चिंता मतनी करू उनके आने से पहले सब स्वच कर दूँ भूँगा क्या ये सत्य है कि नंद राज का बालक दिव्व है जे तो मुझे न पतो ब्राह्मन देवता कि वो दिव्व है कि ना पर कुछ तो बात है उसमें उसे देख के मन को अध्भुत संतुष्टी मिलतो है मैं मैया के साथ रहने के लिए घर पे रुगा और मैया कारिय में लग गई ऐसा क्या विशेश है करनो प्रामान में अच्छा कुछ बन के क्यों गूमरों पीछे-पीछे कारे करने दे मुझे समयन आए मेरे पास मैया आप ही तो कह रहे थे मैं राजकुमार हूँ और आप रानी अब आप ठाडू से घर बुवार रही हो ना लला रानी हुई तो क्या हुआ अपने घर का कारे स्वयम करनों चाहिए लला रहने दे छोड़ दे राजकुमार में पास क्या हुआ अपने घर का कारे स्वयम करनों चाहिए मैं तो आपक्या कारे स्वयम करना चाहता था मैया उतार बढ़ा दियू मैंने छोड़ दे लला छोड़ दे सुझा मैटके माखन का सकती बढ़ा मैं कर लूंगी जैसा क्या सच में अब माखन चोरी करने नहीं जाहेंगी प्रभू चाना तो चाता हूँ पर गुकुल वास्तियों के ये पार्ट चिखाना भीता आसत है कि अपने राचा रानी ये अभी भावग का सुझाओ ना मानने का क्या दुफ परेनाम होता है अच्छा इसलिए आप चाते हैं कि वो सब माखन निकटा करके मतुरा ले जा सकें और समझ सकें कि उन्होंने किसके साथ वैपार करने की भूल की है